सो maths pedagogy का आज ये थर्ड चैप्टर है। थर्ड चैप्टर कह लो, थर्ड टॉपिक कह लो, कुछ भी कह लो। तो maths pedagogy आज हम करने वाले हैं, जिसमें आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे जो है problems of teaching and learning in mathematics. यानी कि टीचिंग को मतलब मैथमेटिक्स को पढ़ाने में टीचर के सामने क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, स्टूडेंट्स की क्या क्या प्रॉब्लम होती हैं और मैथमेटिक्स में learning की कितनी डिफ़िकल्टीज आती हैं, क्यों आती हैं। सो बेसिकली सबसे पहले maths pedagogy का यानी कि बच्चों को वन टू फिफ्थ क्लास यानी कि एक से लेकर के पाँचवीं क्लास तक मैथ्स सिखाने का मतलब क्या है, मेन एम क्या है। So the main aim of maths यानी कि मैथमेटिक्स सिखाने का मेन एम क्या है, connect it with students daily life. बच्चों की डेली लाइफ से उसे कनेक्ट करना ताकि वो अगर कोई चीज़ को ख़रीदने जाए बाहर तो कैलकुलेशंस कर लें, कोई उनको बेवकूफ़ ना बना दे, ठीक है। सो दस कोई पाँच रुपये की चीज़ है, दस रुपये दिए तो वापस तीन रुपये या चार रुपये ना लेकर आए, पूरे पाँच रुपये ही लेकर आए। तो कहने का मतलब ये है कि बच्चों को ना ये सिखाना कि भाई आपके डेली लाइफ में ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होंगी जिसमें कैलकुलेशंस की ज़रूरत होगी, तो उसके लिए भी आपको मैथ्स चाहिए, ठीक है। जब हम ड्राइविंग कर रहे होते हैं, ड्राइव कर रहे होते हैं, जब हम ड्राइविंग सीख सीख लेते हैं एटीन प्लस के बाद या जिस तरीके से, तो ये जो डायरेक्शन डिस्टेंस का जो ये पूरा टॉपिक है, टॉपिक क्या मतलब ये जो तरीका ये लॉजिकल रीजनिंग से आता है, जो कि मैथ्स का ही एक तरीका है। मतलब मैथ्स के थ्रू ही ये चीज़ें डेवलप हुई हैं, लॉजिक लगाना कि कितना डिस्टेंस है, गाड़ी कितनी स्पीड से चल रही है, पहुंच जाएगी या नहीं पहुंच जाएगी। तो कहने का मतलब है कि मैथ्स आपके डेली लाइफ में ज़रूर यूज़ होती ही होती है। आपको डे टू डे टास्क को परफॉर्म करने के लिए भी मैथ्स की ज़रूरत होती है। ये बच्चों में एनालिटिकल एबिलिटी एंड रीजनिंग की क्षमता को लेकर आता है, यानी कि लॉजिक को लेकर आता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता देती हूँ कि जो मेन एम है मैथ्स का वो क्या है कि ये बच्चों की जो है डेली लाइफ एक्सपीरियंसेस को बेहतर बनाता है। वो अपने डेली लाइफ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें करते हैं जिसमें मैथमेटिकल एबिलिटी की ज़रूरत होती है, तो मैथ्स पढ़ने से उनको वो मिल जाती है। वो अपने डे टू डे के टास्क बहुत अच्छे से परफॉर्म कर पाते हैं। जहाँ पर भी एनालिटिकल यानी कि जहाँ पे विश्लेषण करने की ज़रूरत है, विश्लेषण की क्षमता चाहिए, वहाँ पे बच्चा विश्लेषण की क्षमता का उपयोग करता है और प्रॉपर तर्क का इस्तेमाल करता है। मैं हिंदी वाला नहीं कर पाई हूँ तो हम ऐसे समझ लेते हैं इसको कि day to day activity perform करता है। तार्किक चिंतन, शायद मैंने गलत लिख दिया, तार्किक है ना, तार्किक या तर्क लिख देते हैं। तर्क यानी कि तार्किक चिंतन को क्या करता है, तार्किक चिंतन को अपने अंदर लेकर आता है। जहाँ पे विश्लेषण की ज़रूरत है वहाँ पर वो बच्चा क्या करेगा, विश्लेषण करेगा, ठीक है। वहाँ पे वो बच्चा विश्लेषण करेगा, वहाँ पे समझेगा, रीजनिंग लगाएगा। तो हम क्या पढ़ रहे हैं, हमारा टॉपिक है प्रॉब्लम्स ऑफ teaching. टीचिंग मतलब मैथ्स पढ़ाते टाइम क्या प्रॉब्लम आती है और लर्न करते टाइम क्या प्रॉब्लम आती है। सो वैसे इससे घबराना नहीं है कि इतना बड़ा पैराग्राफ क्या लिख दिया है, ये बिल्कुल समझाने के लिए एक ओवरव्यू है, एक तरीके से ये ओवरव्यू है, ठीक है। आगे का थोड़ा और आसान होता जाएगा, उसमें छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो हम एक एक करके समझेंगे। तो पहला है mathematics is very important subject. तो मैथमेटिक्स जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। So mathematics is very important subject, इतना तो आप पढ़ पा ही रहे होंगे, है ना। और वैसे भी आपको फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास में आपको इंग्लिश बच्चों को पढ़ाना होगा, वहाँ पे तो सारे सब्जेक्ट पढ़ाने होते हैं, तो कैसे पढ़ाओगे, इसलिए इंग्लिश भी पढ़ना बहुत अच्छे से ज़रूरी है। रीडिंग आपकी एबिलिटी अगर नहीं है तो उसको इन्हांस करने की कोशिश करो, रीडिंग करो, उसकी हैबिट डालो, ठीक है। सो मैथमेटिक्स एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है and it has a great importance in the curriculum. भाई करिकुलम में यानी कि हमारे सिलेबस में, हमारा जो पूरा करिकुलम होता है उसमें इसका यानी कि पाठ्यचर्या में हमारा जो मैथ्स का इंपॉर्टेंस है वो कुछ ज़्यादा ही है। That is why this subject is in primary as well as upper primary. इसीलिए इस सब्जेक्ट को हम प्राइमरी क्लासेस के लिए भी पढ़ाते हैं, प्राइमरी क्लासेस यानी कि फर्स्ट टू फिफ्थ भी पढ़ाते हैं और अपर प्राइमरी भी, अपर प्राइमरी में भी पढ़ाते हैं, यानी कि सिक्स टू एट्थ में भी इसको हम पढ़ाते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट टू एट्थ, सॉरी हाँ वो मेरा डॉगी है, उसके डिस्टर्बेंस की वजह से ऐसा हो गया था तो मेरे को स्टॉप करना पड़ा। अभी भी वो यही कर रही है, वो सुनती नहीं है मेरी बात बिल्कुल भी। सो, क्या है इसमें कि आ, मैं आपको ये बता रही थी कि जो मैथमेटिक्स है वो एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, इसका हमारे करिकुलम में बहुत ग्रेट इंपॉर्टेंस है, ठीक है। इसीलिए हम इसको प्राइमरी क्लासेस में भी पढ़ाते हैं और अपर प्राइमरी यानी कि सिक्स टू एट्थ भी पढ़ाते हैं, यानी कि हम पूरा फर्स्ट टू एट्थ ले लेते हैं, इसमें हम मैथ्स पढ़ाते ही पढ़ाते हैं। ऑल्सो हम नाइन्थ एंड टेंथ में भी पढ़ाते हैं जो कि सेकेंडरी लेवल है। इट इज़ मैंडेटरी सब्जेक्ट, ये कंपलसरी या मैंडेटरी सब्जेक्ट है। So it is expected from the students that they have a good knowledge of it. तो क्योंकि ये सब्जेक्ट हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी नॉलेज हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए हम इसे फर्स्ट टू फिफ्थ भी पढ़ाते हैं और सिक्स टू एट्थ भी पढ़ाते हैं और नाइन्थ और टेंथ में भी पढ़ाते हैं। और जिन बच्चों को और अच्छा अधिक पढ़ना है मैथ्स के बारे में वो फिर अपनी कॉमर्स स्ट्रीम ले लेते हैं जिसमें डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स होते हैं। तो ये इसमें क्या है कि बच्चे ने क्योंकि अपना एक तरीके से देखा जाए तो दस साल मैथ्स को दिया है, फर्स्ट क्लास से लेकर के टेंथ क्लास तक, या आठ साल दिया है मान लो फर्स्ट टू अगर हम अपर प्राइमरी लेवल तक की बात करें तो बच्चे ने अपने आठ साल और दस साल जो है वो मैथ्स को दिए हैं। So it it is expected, तो बच्चों से ये आशा जताई जाती है कि स्टूडेंट्स को इसकी अच्छी नॉलेज हो, मैथ्स की अच्छी नॉलेज हो, that they have a good knowledge, उनको पा, उनके पास अच्छी नॉलेज हो of it. But the problem is that the performance of students are not up to the mark. लेकिन प्रॉब्लम क्या देखने में आती है कि बच्चों के जो मार्क्स हैं या परफॉर्मेंस है वो बिल्कुल अच्छी नहीं है। उनको डर लगता है, उनके दिमाग में डर है मैथ्स के लिए कि हम नहीं कर पाएंगे, वो बार बार फेल हो जाते हैं, उनके स्कोर अच्छे नहीं आते, they not be able to perform well, वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, they are getting low scores, उनके बहुत कम मार्क्स आते हैं या बिलो एवरेज आते हैं, which is not a very good scenario, जो कि बिल्कुल अच्छा सिनेरियो नहीं है। After having studied it for more than eight years, यानी कि आठ साल से आप उस चीज़ को पढ़ रहे हो या दस साल से आपकी जो स्कूलिंग चल रही है उसमें आप मैथ्स को पढ़ रहे हो, तो आपसे एक्सपेक्ट करता है कोई भी टीचर या कोई भी इंसान कि इसको मैथ्स तो इतनी तो आती होगी कि कैलकुलेशंस कर ले। लेकिन फिर भी बच्चे नहीं कर पाते, उनके उनके मन में डर रहता है किसी चीज़ की वजह से, पता नहीं क्या हम परफॉर्म अच्छा नहीं कर पाएंगे। और ये पूरा इंग्लिश का जो ये लिखा हुआ है यहाँ से लेकर यहाँ तक कि मैंने खुद से ही लिखा है, ठीक है। तो आप इसको आराम से बेशक बिना डरे पढ़ सकते हो। अगर नहीं समझ आया तो आप इसको हिंदी में अपनी लैंग्वेज में भी कन्वर्ट कर सकते हो, क्योंकि मैंने समझाया भी तो हिंदी में ही है, तो आप ऐसे कन्वर्ट कर लेना।
तो ये सब हमने देख लिया कि क्या क्या प्रॉब्लम्स है। फर्स्ट टू लेकर के एट तक या फर्स्ट से लेकर के टेंथ तक पढ़ने के बावजूद भी हमारे सामने बड़ी प्रॉब्लम्स आती हैं, या जब हम बच्चों को मैथ्स पढ़ा रहे होते हैं या बच्चे मैथ्स सीख रहे होते हैं तब भी उनको बड़ी दिक्कत आती है। सो इसमें तीन प्रकार की प्रॉब्लम्स हैं। There are three problems in teaching. Teaching के समय या पढ़ाते समय तीन दिक्कतें हमें महसूस होती है, तीन दिक्कतें आती हैं। पहला है A, that is problems related to teacher. पहला है टीचर से रिलेटेड प्रॉब्लम। अब टीचर की क्या प्रॉब्लम है, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा गलती बच्चे की हो कि उसको समझ नहीं आ रहा है या उसका दिमाग इतना विकसित नहीं हुआ है। वैसे भी हमने अपना जो करिकुलम या अपना जो सिलेबस बनाते हैं वो बच्चों के दिमाग के ऊपर, उसकी एबिलिटी के हिसाब से बनाते हैं कि इतना तो बच्चा कर ही लेगा। लेकिन प्रॉब्लम्स आती है, ज़रूरी नहीं कि बच्चे के अंदर सारी प्रॉब्लम्स हो, प्रॉब्लम टीचर में भी हो सकती है। हो सकता है टीचर को उतना अच्छे से ट्रेनिंग ना दिया हो, इम्प्रॉपर ट्रेनिंग हो टीचर का, ठीक है, या इनसफिशिएंट ट्रेनिंग हो, इनएडुकेट ट्रेनिंग हो, जो सिनोनिम यूज़ करना है कर लो, ठीक है। इम्प्रॉपर ट्रेनिंग हो बच्चों का, ओ सॉरी टीचर्स का, उनको अच्छे से स्किल, उनके पास स्किल ना हो, नॉट हैविंग प्रॉपर स्किल, हो सकता है उनके पास प्रॉपर स्किल्स ना हो, कौशल ना हो उस चीज़ का, या उनको अच्छे से प्रशिक्षण ना दिया हो, ट्रेनिंग ना दी हो, या इनसफिशिएंट बहुत कम ट्रेनिंग दी हो, या जितनी ज़रूरत थी उससे कम ट्रेनिंग दी हो। तो ये क्या है, प्रॉब्लम रिलेटेड टू टीचर, ये टीचर की दिक्कतें हैं। हो सकता है कि उनको समझ तो खुद आता हो, अगर आप उनको बड़े से बड़ा सवाल दे दो वो कर ले, लेकिन हो सकता है वो बच्चों को ही ना समझा पा रहा हो, प्रॉब्लम्स आ रही हो कम्युनिकेशन में, ठीक है। कभी कभी ये भी होता है having a mathematics background is difficult to found, कि किसी टीचर का मैथमेटिक्स का बैकग्राउंड हो ये मुश्किल है ढूंढना, क्या पता उस टीचर का बैकग्राउंड कुछ और हो, बैकग्राउंड इन द सेंस वो आर्ट्स का स्टूडेंट हो, वो साइंस का स्टूडेंट हो, या फिर अगर हमें मिलता भी है और found only at higher level, अगर हमें टीचर का बैकग्राउंड मिलता भी है कि वो मैथमेटिक्स पढ़ाता है, कॉमर्स बैकग्राउंड का है, तो वो हायर लेवल के लिए होता है, और maybe they need to teach other subjects. कभी कभी ऐसा भी होता है कि टीचर्स की कमी की वजह से जो मैथ्स का टीचर होता है उसे बहुत सारे अन्य सब्जेक्ट पढ़ाने पड़ते हैं, ठीक है। So maybe they need to teach other subjects because of the shortage of teacher, ये लिखा है shortage of teacher. Teachers from some other background जैसे science and arts facing difficulty in teaching maths. कभी कभी ऐसा भी देखा गया है कि जो टीचर है दूसरे बैकग्राउंड के, साइंस एंड आर्ट्स के, उनको पढ़ाना पड़ता है मैथ्स, जो कि बहुत उनके लिए मुश्किल है पढ़ाना, क्योंकि उनके पास वो स्किल ही नहीं है, वो प्रशिक्षण ही नहीं है, समझ रहे हो। एंड कभी कभी हो सकता है टीचर वो स्ट्रैटेजीज ना बना पाए, या फिर टीचर खुद ही अपनी प्रिपरेशन ना कर पाए, टीचर इनएडुकेट प्रिपरेशन करे, मतलब वो जैसे लेसन प्लान ना बना पाता हो, या फिर नहीं बना नहीं बना पा रहा हो, या कुछ और प्रॉब्लम्स हो। तो ये टीचर के लेवल पे प्रॉब्लम्स हैं कि ज़रूरी नहीं कि बच्चे में सारी दिक्कतें हों, टीचर भी दिक्कत कर सकता है या टीचर को भी डिफ़िकल्टीज आ सकती हैं, उसके पास प्रॉपर स्किल ना हो, सब्जेक्ट की नॉलेज ना हो, या फिर सब्जेक्ट की नॉलेज हो लेकिन समझाना ही ना आ रहा हो, कम्युनिकेट ही नहीं कर पा कर पाना आ रहा हो। हाँ मैंने सही बोला ना, हाँ, कम्युनिकेट कर पाना ही नहीं आ रहा हो, ठीक है। जैसे कि मेरे साथ अभी ये हो गया, हालांकि मैं फिर भी अपनी बात को कम्युनिकेट कर देती हूँ। अब देखो ये सब मैंने स्लाइड्स बना तो लिए, लिख दिया, मान लो ये सिर्फ लिख दिया लेकिन मैं ढंग से समझा ही नहीं पा रही हूँ, तो वो कौशल ही ना हो तो, या फिर पचास परसेंट बच्चों को समझ आ रहा हो, बाकी के बच्चों को ना समझ आ रहा हो, तो ये कम्युनिकेशन दिक्कत है, यानी कि कम्युनिकेशन का मतलब मैं अपनी बात ढंग से समझा नहीं पा रही हूँ। तो ये हम क्या पढ़ रहे हैं बेसिकली, हम maths pedagogy में ये पढ़ रहे हैं कि मैथ्स हमारे डेली लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। हम डे टू डे टास्क करते हैं, हमारे अंदर एबिलिटी लाती है, रीजनिंग की कैपेसिटी को इंक्रीज़ करती है, यानी कि तर्किक क्षमता को लेकर आती है। और क्योंकि हम इसे इतना साल देते हैं, पूरा दस साल देते हैं इसको पढ़ने में, तो सब हमसे एक्सपेक्ट करते हैं कि इतना तो अच्छा परफॉर्म कर ही लेंगे, लेकिन नहीं कर पाते क्योंकि उसकी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स है, जैसे प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू टीचर। तो ये टीचर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स थी सारी। अब हम पढ़ेंगे प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू सब्जेक्ट। हो सकता है सब्जेक्ट में कोई दिक्कत हो, सब्जेक्ट के सब्जेक्ट में इतने गूढ़ रहस्य छिपे हों। गूढ़ रहस्य का मतलब है बहुत इन डेप्थ चीज़ हो कि उसको इन डेप्थ स्टडी करोगे तभी समझ में आएगा, ठीक है। तो अब हम इसको पढ़ते हैं, क्या है problems related with the subject. तो सब्जेक्ट के साथ क्या प्रॉब्लम आ सकती है? पहला है नेगेटिव एटीट्यूड टुवर्ड्स मैथमेटिक्स। हो सकता है कि बच्चों का या टीचर्स का खुद का मैथमेटिक्स के प्रति नेगेटिव एटीट्यूड हो, नकारात्मक दृष्टिकोण हो, दृष्टिकोण कहते हैं ना एटीट्यूड को, कि मतलब कि क्या है मैथमेटिक्स, कैसे समझाएं। हो सकता है नेगेटिव मतलब वो खुद ही डर जाते हों, कुछ भी हो सकता है कि ये सब्जेक्ट ऐसा ही है इसको, या फिर हो सकता है कि टॉपिक बड़ा ईजी हो, बच्चों को समझ भी आ जाए, लेकिन आपने पहले ही पूरा ऐसा सिनेरियो सेट कर दिया कि ये वाला टॉपिक कुछ बहुत डिफिकल्ट है, तो बच्चे का पहले ही मन उससे हट जाएगा, ठीक है। तो नेगेटिव एटीट्यूड नहीं रखना है कभी भी मैथमेटिक्स के लिए, हमेशा कैसा एटीट्यूड होना चाहिए, पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, ठीक है। Maybe some students do not like this subject at all. हो सकता है कि बच्चों को ये सब्जेक्ट बिल्कुल ही पसंद ना आए। Not be able to link it with real life. जो अपनी डेली लाइफ है, जो अपनी रियल लाइफ है, हो सकता है ये उसके साथ लिंक ना कर पाए, तो ये भी बहुत एक बड़ी प्रॉब्लम है। किसके, इस सब्जेक्ट से रिलेटेड ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। अब है the reason for disliking the subject may be the subject is more complicated. हो सकता है कि आप इस सब्जेक्ट को डिसलाइक कर रहे हो क्योंकि ये सब्जेक्ट ही इतना कॉम्प्लिकेटेड है, ये सब्जेक्ट कुछ ज़्यादा ही मुश्किल है, इसलिए आपको ये सब्जेक्ट पसंद नहीं आ रहा है, और presented in a complicated manner, या फिर आपको समझाया जा रहा है तो वो भी बहुत कॉम्प्लिकेटेड तरीके से, बहुत ही मुश्किल तरीके से। तो पहला क्या है, हो सकता है सब्जेक्ट को हम नेगेटिवली ले रहे हो, हो सकता है सब्जेक्ट को हम नेगेटिवली ले रहे हो इसलिए हमें समझ नहीं आ रहा हो। हो सकता है कि ये सब्जेक्ट्स हो क्या सकता है, मतलब बहुत सारे बच्चों को ये सब्जेक्ट पसंद ही नहीं आता, वो बोलते हैं आपका सबसे फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, तो या तो इंग्लिश होता है, या तो साइंस होता है टेंथ के पहले पहले तक, या फिर आर्ट्स वगैरह हो सकता है, लेकिन सबसे बेकार सब्जेक्ट आपको कौन सा लगता है जी, मैथ्स लगता है। तो वही चीज़ है कि हो सकता है कुछ बच्चों को ये मैथ्स ही नहीं अच्छी लगती हो। Not be able to link it with real life, बच्चा रियल लाइफ से कनेक्ट ही नहीं कर पा रहा है। अब आपको पता होगा कि मैथ्स में ऐसे सवाल दिए जाते हैं कि मान लो एक बच्चा है, एक राम है, श्याम है, जो भी है, ऐसे ही नाम लेते हैं वहाँ पे, अच्छे अच्छे नाम तो होते ही नहीं है, लाइक एलन वगैरह या कुछ ऐसा, रुद्र वगैरह, ऐसा नाम नहीं होता। उसमें कैसा होता है कि राम श्याम थे, वो मार्केट जाते हैं, अब उनको तीस एप्पल लेकर खरीद के लेकर आने, बताओ कितने हैं। तो मतलब ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं कि बच्चा जो है वो समझे कि हम भी तो मार्केट जाते हैं, हम कितने में लेकर आएंगे इस चीज़ को। तो क्या है, आपने इसको डेली लाइफ से लिंक कर दिया, लेकिन जब डेली लाइफ से लिंक नहीं होती चीज़ें तो फिर दिक्कत आती है, प्रॉब्लम्स आती हैं, ठीक है। The reason for disliking the subject may be हो सकता है ये सब्जेक्ट इतना अच्छा ना लगता हो क्योंकि कॉम्प्लिकेटेड हो, या फिर कॉम्प्लिकेटेड मैनर में या मुश्किल तरीके से प्रेजेंट किया हो, या difficult to create interest among students, बच्चों में आप रुचि नहीं उत्पन्न कर पा रहे हो, ऐसा भी हो सकता है। फियर ऑफ मैथमेटिक्स एक और चीज़ होती है जिसको हम कहते हैं फियर ऑफ मैथमेटिक्स। कभी कभार ऐसा होता है कि हमारे बड़े जो होते हैं वो बोलते हैं यार ये मैथ्स तो बहुत मुश्किल है, ये तो हमसे नहीं हो पाएगा। तो बच्चे के दिमाग में ये चीज़ें आ जाती हैं कि मैथ्स से डरना है और मैथ्स तो डराता है या मैथ्स तो ऐसा बेकार सब्जेक्ट है। सो क्या है, बच्चे के दिमाग में फियर ऑफ मैथमेटिक्स भी आ सकता है and this influence their life decision as well as when they have to choose certain streams. मान लो कि किसी बच्चे को मैथ्स बिल्कुल पसंद नहीं है, समझ नहीं आती, उसको डर है, तो ये जो उसका डर है ना, इसकी वजह से वो अपना लाइफ डिसीजन क्या लेगा कि मुझे कॉमर्स स्ट्रीम में तो नहीं जाना क्योंकि मुझे मैथ्स से डर लगता है, मैं नहीं कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगी। तो इसलिए आपका स्ट्रीम चूज़ करने में भी ये वाला जो इन्फ्लुएंस है, मैथ्स का जो डर है, वो आपका स्ट्रीम कुछ और चूज़ करवा देता है, जैसे कि आर्ट्स चूज़ करवा देगा या फिर आपसे साइंस चूज़ करवा देगा, जिसको हम कहते हैं ना, क्या कहते हैं, पी सी बी कहते हैं शायद से, हाँ, जिसमें एम नहीं होती यानी कि मैथ्स नहीं होती। तो हो सकता है प्रॉब्लम टीचर में हो, हो सकता है प्रॉब्लम सब्जेक्ट के अंदर हो। अब है problems related with that students. अब स्टूडेंट्स के साथ क्या दिक्कत आती है और इन प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे वो भी दे रखा है बहुत अच्छे से मैंने इसमें। So problem related to students क्या है। अब देखो, हो सकता है कि बच्चों में मैथमेटिकल एंजाइटी हो, यानी कि मैथ्स का नाम सुनते के साथ ही यार मैथ्स का पीरियड स्टार्ट होने वाला है, अरे यार चलो एक काम करते हैं आज बंक करते हैं क्लासेस। मैथमेटिकल एंजाइटी है, एग्ज़ाम से पहले, एग्ज़ाम अभी हुआ भी नहीं है, उसी से पहले डरने लग गए, तो ये क्या है, मैथमेटिकल एंजाइटी है, मैथमेटिक्स को लेकर के। और जब ये एंजाइटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है ना, तो इसी को हम कह देते हैं पैनिक, बहुत ज़्यादा पैनिक कर, करने लगते हैं हम, ठीक है। सो ये मैथमेटिकल एंजाइटी है। डिफरेंट मेथड और कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट मेथड्स। कई बार ऐसा होता है कि बच्चे ने एक मेथड से एक क्वेश्चन को सॉल्व किया, अब जैसे मान लो कि कभी-कभी ऐसा होता है और ऐसा हमेशा देखा गया है कि ट्यूशन में किसी और मेथड से सॉल्व करते हैं और क्लास में मैम किसी और मेथड से सॉल्व करवा रही होती है, फिर मैम कहती है आंसर भले ही आ जाए लेकिन वो मेथड इस्तेमाल नहीं करना जो वहाँ पे समझाया गया है, जो एक्चुअल मेथड है वो इस्तेमाल करना है। तो कभी-कभी इतने सारे मेथड के कॉम्बिनेशन की वजह से बच्चा खुद ही कंफ्यूज्ड हो जाता है। क्या हो जाता है, कंफ्यूज्ड हो जाता है, कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है, ठीक है। कभी-कभार मेथड्स इतने लेंदी होते हैं, बहुत ज़्यादा लेंदी लेंदी मेथड्स होते हैं कभी-कभी, जैसे डिवीजन का भी बहुत लेंदी मेथड हो सकता है, तो इसी से भी समझ नहीं आ सकता, हो सकता है ये वाली दिक्कत हो, ठीक है। तो पहला क्या है, मैथ, मैथ्स की एंजाइटी, कि मैथ्स का पेपर आने वाला है, मैथ्स का सब्जेक्ट या सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है, हमें तो टीचर ही अच्छा नहीं लग रहा है, चलो आज बंक कर लेते हैं। ये क्या है, मैथमेटिकल एंजाइटी है, मैथ्स से डरना, ठीक है, एक तरीके से फियर क्रिएट करता है आपके दिमाग में। और डिफरेंट मेथड्स क्या हैं, अलग-अलग मेथड्स हो सकते हैं या दो अलग-अलग मेथड्स का कॉम्बिनेशन हो सकता है जो बच्चे को समझे ना, या फिर जो मेथड आप यूज़ कर रहे हो वो बहुत ज़्यादा लेंदी हो, बड़ा हो। In coordination between teachers method और स्टूडेंट्स मेथड, हो सकता है कि बच्चा जिस मेथड से सॉल्व कर रहा है, टीचर जिस मेथड से सॉल्व कर रहा है, उसके बीच कोऑर्डिनेशन नहीं है, इन कोऑर्डिनेशन है, ठीक है।
फिर आता है can not make their own strategy. हो सकता है कि बच्चा खुद ही स्ट्रैटेजी नहीं बना पाता हो कि मुझे कितना टाइम किस टॉपिक को देना है, कितना टाइम कैसे समझना है, स्ट्रैटेजी ना बनाता हो, या फिर ज़ीरो ला रहा हो बहुत समय से, या फिर फेल हो रहा हो, डिससैटरी डिससेटिस्फैक्ट्री, ये क्या बोल दिया मैंने, डिससेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट दे रहा हूँ। डिससेटिस्फाई का मतलब है कि वो डिससेटिस्फाई है चीज़ों से, यानी कि वो अच्छा नहीं लग रहा है उसको, वो डिससेटिस्फाई अपने खुद के रिजल्ट से। कई बार हम इंग्लिश में, हमारी इंग्लिश इतनी कमज़ोर होती है कि हमें डिससेटिस्फैक्ट्री वो रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से हम घबरा जाते हैं। तो ये क्या है, कभी-कभी बच्चा ज़ीरो ला सकता है, कभी-कभी हो सकता है बच्चा फेल हो रहा हो, डिससेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट ला रहा हो। अब देखो जैसे कि मेरी एक आदत है, अगर मैंने किसी वर्ड को गलत बोल दिया ना तो मैं उसको तीन चार बार बोलूँगी। ये जो टीचर्स हमें कहते हैं ना, ये जो पहले हमें बोलते थे कि तुमने ये गलती की है ना, चलो इसको दस बार लिख के लिख रहा हूँ, ये बहुत सही अप्रोच है, ठीक है। दस बार ही नहीं, कम से कम पाँच बार तो लिख ही लो, या पाँच बार नहीं तो कम से कम पाँच बार रिपीट ही कर लो, बोल ही लो। तो क्या है इससे ना स्पीच जो है वो क्लियर होती है। स्पीच यानी कि आपके बोलने की जो स्पीच है वो क्लियर होती है। तो ये करना चाहिए, ठीक है, इससे कभी घबराना नहीं है, ठीक है। वरना अभी क्या हो सकता था, मैं इसको स्टॉप कर देती अगर मैं पहले वाली होती तो, पहले वाली इन द सेंस के पहले जब आ, मैं आ, ये सब मतलब अपनी वीडियोस बना रही होती थी उसमें मैं फंबल करती थी या उसमें मैं कुछ गलत बोल देती थी तो मैं तुरंत स्टॉप कर देती थी। पर नहीं, ये पार्ट है सीखने का, मैं इसे क्यों स्टॉप करूँ या मैं क्यों इसे ना बताऊँ, ठीक है। सो ये पता होना चाहिए आपको कि अगर आप कुछ गलत बोल देते हो, कोई शब्द गलत बोल देते हो तो तीन चार बार बोलोगे ना तो ठीक हो जाएगा। तो क्या है ये डिससेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट्स, ठीक है, अब ठीक बोल दिया। अब है सेंस ऑफ फियर। कभी कभी आपको डर लग रहा हो, सेंस हो फियर का कि फेल हो जाएंगे, या फियर का डर हो नहीं, या फिर लैक ऑफ इंटरेस्ट हो। तो कभी कभार यही प्रॉब्लम्स होती हैं बच्चों के साथ कि वो कभी बहुत समय से ज़ीरो ज़ीरो ला रहे हों, उनको कॉन्सेप्ट समझना आ रहा हो, अच्छे रिजल्ट्स ना ला रहे हों, या फिर फेल हो रहे हों, या फिर डर हो, फेल होने का डर हो, या फिर इंटरेस्ट की कमी हो, मोटिवेशन की कमी हो, तो भी वो maths को नहीं सीख पाएगा। तो बेसिकली हम पढ़ यही तो रहे थे ना कि maths सिखाने में और पढ़ने में दिक्कत क्या आती है, learning में एंड teaching में दिक्कत क्या आती है। तो teaching में दिक्कत तो टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से आ सकती है, हो सकता है उनके पास इम्प्रॉपर ट्रेनिंग हो, यानी कि प्रॉपर ट्रेनिंग ना हो, इम्प्रॉपर ट्रेनिंग उनको मिली हो, कम्युनिकेशन उनका अच्छा ना हो, प्रॉपर स्किल्स नहीं हो, तो ये सारी दिक्कत आती है। और दूसरा क्या है कि कभी-कभी हो सकता है कि जिस बैकग्राउंड से टीचर बिलोंग करता है, लाइक आर्ट्स एंड साइंस, उनको बोल दिया हो maths पढ़ाने के लिए तो वो भी गलत है, मतलब उससे भी समझ नहीं आएगा। और टीचर का खुद का प्रिपरेशन ना हो, लेसन प्लान्स ना बनाए हो, या फिर अपनी खुद की स्ट्रैटेजी ना बना पा रहा हो कि मुझे कैसे इस टॉपिक को समझाना है बच्चों के सामने, कौन से रियल लाइफ एग्जाम्पल मैं यूज़ कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, ये ना पता हो। और problem related with the subject क्या है, सब्जेक्ट के प्रति ही नेगेटिव एटीट्यूड हो, ठीक है, सब्जेक्ट ही अच्छा ना लगता हो, रियल लाइफ से लिंक ना हो, डिसलाइकिंग हो और या कॉम्प्लिकेटेड मैनर में आपको प्रस्तुत किया जा रहा हो तो वो भी गलत है। बच्चों के साइड से प्रॉब्लम क्या है, मैथमेटिकल एंजाइटी हो जाती है, डिफिकल्ट मेथड है, डिफरेंट मेथड है, टीचर से डिफरेंट मेथड यूज़ कर रहे हो, लेंदी मेथड है, कोऑर्डिनेशन नहीं स्थापित हो पा रहा है, अपनी खुद की स्ट्रैटेजी नहीं बन पा रही है उसकी, फेल हो रहा है, ज़ीरो ला रहा है या लो मोटिवेशन है। अब देखो प्रॉब्लम तो सबको पता होती है, ठीक है, प्रॉब्लम सबको पता है। कभी कभार ऐसा होता है, और अभी मैं ना अपनी टीचिंग प्रैक्टिस जब कर रही थी तो उसमें मैंने एक चीज़ नोट करी, यहाँ पे कुछ है क्या, हाँ ये खाली स्पेस है। मैंने टीचिंग प्रैक्टिस में नोट किया, मैं इंग्लिश की बात बता रही हूँ कि कभी कभी बच्चा ना, मैंने देखा कि वहाँ पे सौ लिखा था लेकिन दो बच्चों ने वॉज लिखा हुआ था। तो ये भी कभी-कभी गलती हो जाती है कि आप देखकर भी नहीं लिख पाते हो। ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं, हम देखेंगे बाद में। तो प्रॉब्लम्स तो हमको सबको पता होती है, तो सोल्यूशन क्या है इसका, how to solve this problem. तो पहला है focus on problem solving approach. पहली बात तो आप प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच पे ध्यान दो, बच्चों को प्रॉब्लम्स दो, उनके सामने सिचुएशंस रखो, उनको कहो कि सॉल्व करके दिखाएं, अपना दिमाग का इस्तेमाल करें प्रॉब्लम को मतलब इसमें क्या करता है, टीचर खुद बच्चों को असिस्ट भी करेगा। अगर बच्चा कहीं पे लैक होता है, कहीं पे रुकता है, तो टीचर उनको असिस्ट करेगा। टीचर हमेशा उनके पास होगा जब भी वो प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच देगा। प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच का मतलब होता है, ठीक है, समस्या समाधान उपागम। समस्या समाधान उपागम का मतलब है कि समस्या अगर है बच्चे के सामने, आपने उसको समस्या दी है, कोई सिचुएशन दी है, तो अब बच्चा उसको खुद सॉल्व करेगा, जिसमें टीचर क्या करेगा, असिस्ट करेगा। किस चीज़ में, उसको डिफाइन करने में, क्वेश्चन सॉल्व करने में, उसको हिंट देने में। इसको कहते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच, जिसमें बच्चा खुद बहुत अच्छे से पार्टिसिपेट करता है, एक्टिव होता है। तो आप बच्चे को प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच दो, इसके ऊपर फोकस करो, स्पेशली maths में तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक चीज़ और आती है कि maths में ना कभी भी ग्रुप डिस्कशन काम नहीं आता, ठीक है। ग्रुप डिस्कशन ये क्वेश्चन हमेशा आता है, ठीक है, कि maths में आप बच्चों को पढ़ाने के लिए कौन-कौन सा मेथड इस्तेमाल कर सकते हो। तो ग्रुप डिस्कशन कभी मैथमेटिक्स पढ़ाने का मेथड हो ही नहीं सकता, क्योंकि आप हिंदी, बच्चों की हिंदी को ठीक करने के लिए, बच्चों की इंग्लिश को ठीक करने के लिए ग्रुप डिस्कशंस करो, बड़े-बड़े लंबे-लंबे पैराग्राफ्स पूछो या उनको बोलो कि अभी जो मैंने पढ़ाया उसको बताएं, बट ये चीज़ maths में एप्लीकेबल नहीं होती है। तो क्या बता रही थी मैं कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच दो, प्रॉब्लम्स दो बच्चों को, वो उनको सॉल्व करेंगे, आप उनको असिस्ट करोगे। कनेक्ट करो उनके डेली लाइफ सिचुएशन के साथ, connected with daily life situation, बच्चों के डेली लाइफ से कनेक्ट करो। और ये मैडम की ड्यूटी होती है, टीचर का ड्यूटी होता है, this is the duty of the teacher to create conducive environment. एक ऐसा इन्वायरमेंट दो जिसमें बच्चा सीख सके, ठीक है, जिसमें बच्चा सीख सके, ऐसा इन्वायरमेंट दो। तो ये बच्चों को कंड्यूसिव एनवायरनमेंट देना बहुत ज़रूरी है, in which child can understand the concept, जिसमें बच्चा कॉन्सेप्ट को समझ पाए, ठीक है, कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड कर पाए, जितने भी संप्रत्यय उनको समझ पाए, डेवलप करे liking and positive attitude toward the subject, बच्चा पॉजिटिव एटीट्यूड्स लेकर आए या फिर उस मतलब उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के प्रति उसका पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, लाइकिंग बढ़नी चाहिए। तो हमें क्या करना है इस प्रॉब्लम को, maths की प्रॉब्लम को सॉल्व करने में, ताकि बच्चे को एंजाइटी ना हो, या फिर जैसे टीचर के लेवल पे भी आएंगे कि टीचर को आप स्किल्स दिलवाओ, ठीक है, आप मेक श्योर करो कि टीचर जो है वो समझे उसको, वो पढ़ा लिखा हो, अपने सब्जेक्ट पे कमांड हो, कम्युनिकेट करना आना हो, आ, आना चाहिए, वो चीज़ भी हम बाद में पढ़ेंगे। पर इसमें क्या है कि आप प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच पे ध्यान दो, बच्चे की डेली लाइफ से कनेक्ट करो, उसके दिन प्रतिदिन की सिचुएशन के साथ कनेक्ट करो। ये टीचर का ड्यूटी होता है कि वो एक ऐसा इन्वायरमेंट बच्चे को दे जिसमें बच्चा फल फूल सके, यानी कि जिसमें बच्चे बच्चा उस मैथ्स या फिर उस सब्जेक्ट के प्रति क्या हो, लाइकिंग अपनी स्थापित कर सके या इंटरेस्ट जनरेट कर सके। Teacher should encourage the child, teacher को, हर एक टीचर को बच्चों को प्रोत्साहन करना चाहिए, आई थिंक हाँ प्रोत्साहित करना चाहिए, इनकरेज करना चाहिए the child to use problem solving approach, के प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच का इस्तेमाल करो जिसमें a teacher can also assist them what them whenever needed, कि जिसमें टीचर उनको असिस्ट भी करेगा जब भी ज़रूरत होगी। ये बिल्कुल ही यही वाला है, ठीक है। Focus on practical knowledge than theoretical, मतलब बच्चों को थ्योरी तो पता होनी चाहिए, लेकिन फर्स्ट से लेकर के फिफ्थ तक उनको कैसी नॉलेज होनी चाहिए, प्रैक्टिकल नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। जैसे आ, मैंने देखे थे मैथ्स के ना कुछ बहुत सारे गेम्स होते हैं, ठीक है। गेम्स क्या होते हैं, मतलब चीज़ें भी होती हैं जो टीचर इस्तेमाल करता है। जैसे जब मैंने अपनी टीचिंग प्रैक्टिस की थी तो उसमें मैंने क्या देखा था कि बच्चों के पास ना जैसे नकली नोट होते हैं ना, जैसे सौ रुपये का, पचास रुपये का, तो ये वाले मिलते हैं, उस पर Reserve Bank of India obviously नहीं लिखा होता, उसमें कुछ और लिखा होता है कि मैथ्स के लिए ये यूज़ किए जा रहे हैं। तो आप बच्चे को प्रैक्टिकल नॉलेज दो, उन्हें वो पैसा पकड़ाओ, उनको बोलो कि ये बिल्कुल ही वैसा ही रुपी है या ये वैसा ही नोट है जैसा कि हम डेली लाइफ में इस्तेमाल करते हैं। तो क्या है, प्रैक्टिकल नॉलेज बढ़ती है। फोकस करो प्रैक्टिकल नॉलेज पे, या फिर अ, मतलब थ्योरेटिकल नॉलेज तो दो, लेकिन उससे ज़्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज, उसको प्रैक्टिस में लेके आओ। प्रैक्टिस में लाएगा तभी डेली लाइफ सिचुएशन को हैंडल कर पाएगा, ठीक है। इन्हांस करो क्रिएटिव एस्पेक्ट्स ऑफ चाइल्ड, बच्चे को सोचने पे मजबूर करो। इससे पहले वाले चैप्टर में हमने या टॉपिक में हमने क्या पढ़ा था, इंडक्टिव। तो इंडक्टिव में क्या होता है, बच्चा डाइवर्जेंट थिंकिंग करता है, अलग अलग उसमें सोचता है, पक्ष पे सोचता है, क्रिएटिव हो जाता है। तो क्रिएटिव हो। एक चीज़ और है यहाँ पे, ये क्रॉस इसलिए लगाया हुआ है, इसका रीज़न ये है कि आपको ये चीज़ें नहीं करनी है। जब भी, जब भी क्वेश्चन में ये आए कि क्रैम कर लो फॉर्मूलेज, क्रैम मतलब रट लो या थ्योरम रट लो, मेमोराइजेशन कर लो, वही क्वेश्चन नेगेटिव है, वही आंसर देके जाएगा। कैसे आंसर देके जाएगा, अगर पूछा है इसमें से क्या, इसमें से क्या नहीं होना चाहिए, तो फिर ये नहीं होना चाहिए बिल्कुल, क्योंकि बच्चे को कभी भी क्रैम नहीं करवाने फॉर्मूलेज, ठीक है। उसको ये मत बोलो कि इसको याद ही कर लो, उसको समझाओ। सो से, से no to cramming the formulas, कि फार्मूलाज को क्रैम नहीं करना, क्रैम यानी कि रटना नहीं है, थ्योरम रटनी नहीं है, समझनी है, रोट मेमोराइजेशन नहीं करनी। क्योंकि मान लो कि एक क्वेश्चन को आपने मेमोराइज कर लिया कि इसका आंसर ये है, उसके अगर टीचर ने एग्जाम में उसके कुछ वो बदल दी, नंबर्स बदल दिए, तो बच्चा तो वही रट के आया है, तो रटना नहीं है बिल्कुल भी, समझना है। Say no to passively copy it from text books और पीर्स, यानी कि मान लो ब्लैक बोर्ड से सीधा कॉपी नहीं करना है कॉपी में, ठीक है। मतलब टीचर ने बोला चलो ये लिख लो, ठीक है, आप उसको लिखो, लेकिन पैसिवली नहीं लिखना, लिखना भी एक्टिवली है, समझ समझ के लिखना है, ठीक है। कुछ गलत लग रहा है तो पूछना भी है। कभी कभी टीचर कहता है ना, हाँ यही बच्चा है क्लास में जो इतना अटेंटिव है क्योंकि इसने बहुत अच्छे से बताया है कि हाँ मैम ये गलती है। तो कभी कभी टीचर खुद भी इस चीज़ को देखते हैं कि हाँ इस बच्चे ने कम से कम पॉइंट आउट तो किया, तो सिर्फ पैसिवली कॉपी नहीं करना है, ठीक है, पैसिवली कभी कॉपी नहीं करना है। और जिन बच्चों की आई कमज़ोर है ना, आईज कमज़ोर होती हैं, उन बच्चे को एक तो पीछे नहीं बैठना है, क्योंकि पीछे बैठेंगे तो वो सीधा अपने दोस्त के से कॉपी करेंगे, वो भी गलत है, क्योंकि दोस्त से कॉपी कर रहा है, समझ नहीं रहा है सिर्फ, ठीक है, समझने पे फोकस होना चाहिए maths में। तो ये है say no to passively copy, passively copy नहीं करना टेक्स्ट बुक से या अपने दोस्तों से, और कभी भी क्रैम नहीं करने फॉर्मूलेज, ये सॉल्व है, ये, ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन है, ये सोल्यूशन है कि ये, ये नहीं करना है। तो बच्चों को बोलो कि क्रैम नहीं करना, मतलब रटना नहीं है, पैसिवली कॉपी नहीं करना। ये इन सब चीज़ों पे क्या है, देखो इस पर ना हमने दो क्या लगा रखे हैं, ये क्रॉस लगा रखा है, तो ये नहीं होना, ठीक है, ये नहीं करना, ये चीज़ नहीं करनी बिल्कुल भी। बाकी ये आप करो, एक्टिव क्रिएटिव कॉन्सेप्ट लाओ, ठीक है, प्रैक्टिकल नॉलेज दो, टीचर असिस्ट करे, प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच का इस्तेमाल करो, कंड्यूसिव एनवायरनमेंट दो, कनेक्ट करो डेली लाइफ से, प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच का इस्तेमाल करो। नेक्स्ट आता है बच्चे को डाइवर्जेंट थिंकिंग या क्रिएटिव थिंकिंग को एनकरेज करो, वही जो अभी हमने पढ़ा। The role of a teacher is to convince students that maths is not a subject you can cram और रोट learning और मेमोराइजेशन। टीचर का काम है बच्चों को समझाना कि बच्चों को कन्विंस करना कि maths एक ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जिसमें आप सब चीज़ों को क्रैम करोगे या रटोगे, इसमें रटना तो बिल्कुल भी नहीं है, इसमें रोट learning नहीं करनी, इसमें कोई मेमोराइजेशन नहीं करना, इसमें समझना है। It should be integrated with other subject, दूसरे सब्जेक्ट के साथ जोड़ो, जैसे हिस्ट्री है, ठीक है, हिस्ट्री में हम दूसरे सब्जेक्ट के साथ कैसे जोड़ सकते हैं यहाँ पे पढ़ेंगे। कहाँ गया, हाँ, it should be integrated with other subject, ये वाला लाइन देखो, teaching mathematics should be integrated with other subjects like language, history, physics, arts. Arts है, फिजिक्स है, हिस्ट्री है, इनके साथ जोड़ो। हिस्ट्री में हम कैलकुलेट करते हैं ना डेट, तो वो भी इसी का ही कॉन्सेप्ट है, maths की वजह से ही कर पा रहे हैं। तो दूसरे सब्जेक्ट के साथ उसको क्या करो, जोड़ने की कोशिश करो, बच्चे को अपॉर्चुनिटी दो, दो प्रैक्टिस करने की, and teacher can ask questions which stimulates them to think further, to, to think further. इसको कहते हैं स्टिमुलेशन और ऑफ पर्पसफुल रिफ्लेक्टिव थिंकिंग, यानी कि टीचर को बच्चे को ऐसे क्वेश्चंस देने चाहिए जिससे कि उद्दीपन हो, स्टिमुलेट हो, यानी कि वो क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करें, ठीक है। स्टिमुलेशन क्या है, पर्पसफुल रिफ्लेक्टिव थिंकिंग, वो थोड़ा सोचें, ये नहीं कि टीचर जो है पढ़ा के चला गया, कुछ क्वेश्चंस नहीं पूछा है। आप जो भी एक्टिविटी दे रहे हो, जो भी पढ़ा रहे हो, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछो, भले ही दो क्वेश्चंस पूछो, ठीक है, पर पूछो ज़रूर। Use of effective teaching techniques, यानी कि इफेक्टिव टेक्निक का इस्तेमाल करो, ठीक है। Use of effective teaching techniques, ऐसी टेक्निक्स का इस्तेमाल करो जिससे बच्चे को समझ आए, डेली लाइफ के साथ जोड़ो, यही हो सकता है सोल्यूशन। देन आता है व्हाट कैन स्टूडेंट्स डू, बच्चे क्या कर सकते हैं, तो पॉजिटिव एटीट्यूड लाएं, इंटरेस्ट जनरेट करें, यही कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा टीचर क्या कर सकता है अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, भाई लेसन प्लान ध्यान से बनाए।
पहले तो बनाता ही नहीं था, पहले तो बनाना शुरू करें, फिर ध्यान से बनाएं, ठीक है। टॉपिक को समझें, अपने अंदर स्किल्स लेकर के आए, ठीक है। ट्रेनिंग हर टीचर की होनी चाहिए, ये इंश्योर होना चाहिए, इसको इंश्योर किया जाए कि हर टीचर की ट्रेनिंग हो, उसको ट्रेनिंग मिलनी चाहिए कि ऐसे कैसे पढ़ाना है किस टॉपिक को, ठीक है। और अपनी और कम्युनिकेशन स्किल्स, ठीक है, कम्युनिकेशन स्किल्स उनमें होने चाहिए। तो ये क्या है, यही यहीं से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, कम से कम चार क्वेश्चन आएंगे इस टॉपिक से, ठीक है, चार क्वेश्चन आएंगे। तो कहाँ गया, हाँ, कम से कम ना इस पूरे टॉपिक से जो आज पढ़ा है कम से कम चार से पाँच क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें से एक नेगेटिव होगा या हो सकता है दो नेगेटिव हों, दो पॉजिटिव हों और एक कुछ भी क्वेश्चन दे सकता है, ठीक है। दो नेगेटिव कहने का मतलब है कि इनमें से क्या मैथ्स पढ़ाने के लिए इसमें से, इसमें से क्या नहीं करना चाहिए, तो रोट मेमोराइजेशन नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये है, कुछ दो नेगेटिव आ सकते हैं, दो पॉजिटिव आ सकते हैं, तो बहुत आसान था। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस हम नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे, बहुत आसान है। अगर ये टॉपिक समझ आ गए तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आराम से हो जाएंगे। बार बार पढ़ो और घबराना नहीं है कि इंग्लिश में लिखा हुआ है, हिंदी में समझा दिया है बहुत अच्छे से, ठीक है। तो इसको पढ़ लेना घर जाके, घर क्या जाके <laughs> मतलब इसको पढ़ लेना घर पे बैठे बैठे।
सो लर्नर्स, अगर आपको ये लेसन अच्छा लगा हो तो आप इस चैनल को लाइक कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सो that आपको ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा मिलती रहें। So keep learning and keep discerning and keep watching my videos. Thank you so much.